ऐतरेय उपनिषद के पहले अध्याय के दूसरे खंड में एक और ऐसी ही कथा है, जिस कथा में ये बताया गया है कि कितना महत्वपूर्ण है हमारा शरीर, कितना महत्वपूर्ण है हमारे शरीर की व्यवस्था। और साथ में हमें यह भी पता चलेगा कि प्रकृति में और हमारे शरीर में कितनी समानता है। इससे हम एक अनुमान और लगा सकते हैं कि अगर हमारे शरीर की कुछ आपूर्ति होनी है, कोई कमी हो गई है, कोई समस्या आ गई है, अगर हम अपने शरीर में कुछ न्यूनता अनुभव कर रहे हैं तो उसकी पूर्ति कहाँ से होगी? तो उसका सीधा सा उत्तर मिलेगा, इसी प्रकृति से होगी। ये प्रकृति है उसकी पूर्ति करेगी। आइए हम इस प्रकरण को समझते हैं, जानते हैं, लेकिन पहले अध्याय के पहले खंड की थोड़ी सी भूमिका देख लेते हैं। पहले खंड में हमने देखा था कि परमेश्वर ने वही सतपोतप्यत, उसने तप किया। तप करने के बाद में संसार को बनाया और संसार को बना करके सबसे पहले, बनाने से पहले एक हिरण्य गर्भ नाम का, जिसको हम ब्रह्मांड कहते हैं, वो उत्पन्न किया, जिसे इस उपनिषद में पुरुष कहा गया है। और फिर उस पुरुष को मूर्छित अर्थात और अधिक कठोर करके, यहाँ मूर्छित शब्द है जिसका अर्थ होता है कठोर करना, उसे और अधिक कठोर किया और कठोर करने के बाद में फिर उसमें से कुछ कुछ अंग फूटे, ठीक वैसे ही अंग जैसे हमारे शरीर में होते हैं। ये ठीक वैसा ही समझिए आप जैसे गर्भ में एक बालक पल रहा होता है। वो बालक सबसे पहले केवल एक अंडे के रूप में होता है। उस अंडे में से ही फिर धीरे धीरे एक एक अंग फूटने लगता है। यानी सबसे पहले वो कोशिकाओं के रूप में एक से दो, दो से चार, चार से आठ, आठ से सोलह से बत्तीस से चौसठ से एक सौ एक सौ अट्ठाईस, ऐसे बढ़ता बढ़ता चला जाता है। ठीक उसी तरह से ये ब्रह्मांड भी उसी तरह से बढ़ता गया और एक एक अंग उसमें से बनते गए, जैसे हमारे गर्भ में होने पर हमारे शरीर में बनते हैं। तो कैसे कैसे बना, कौन कौन सा बना, तो उसे बताते हुए कहते हैं सबसे पहले हृदयम निरभिद्यत, पहले हृदय बना और उसी हृदय से, मतलब अगर हमारे शरीर में देखा जाए तो हृदय बना और प्रकृति में देखा जाए तो मन बना, और मन से मतलब उसी तत्व से चंद्रमा बना। तो तीन चीजों को साथ में लेकर के चलिए, शरीर, सूक्ष्म शरीर और प्रकृति। शरीर में हृदय, सूक्ष्म शरीर में मन, प्रकृति में चंद्रमा। फिर उसके बाद नाभि निरभिद्यत, नाभि बनी। शरीर में नाभि, सूक्ष्म शरीर में अपान और इस ब्रह्मांड की व्यवस्था में मृत्यु। फिर कहते हैं हमारी जननेंद्रिय, शरीर में जननेंद्रिय, और उसके बाद अगली संतानोत्पत्ति के लिए रेतस, और प्रकृति में देखेंगे तो आपह अर्थात जल।
उसी तरह से सारे के सारे देवता इसी प्रकार से बनते चले गए। उसके बाद में जो प्रकरण प्रारंभ होता है दूसरे खंड का, उसमें कहते हैं ता एता देवता सृष्टा अस्मिन महति अर्णवे प्रापतन। बहुत सारे देवता बना दिए, यानी प्रकृति के ये जो देवता बनाए और सूक्ष्म शरीर में मन और इंद्रियाँ बनाई, और स्थूल शरीर में तो हमारा शरीर जो बाहर दिखाई दे रहा है वो बनाया। तो अब समस्या ये हुई कि ये जितने भी सूक्ष्म शरीर में इंद्रियाँ हैं जिनको देवता कहा गया है यहाँ पर, ये प्रकृति की चीजें नहीं है, ये सूक्ष्म शरीर है जिनको देवता कहा गया है, जिन्हें हम अंग कह सकते हैं, अपनी इंद्रियाँ कह सकते हैं। तो कह रहे ता एता देवता सृष्टा, ये सारी इंद्रियाँ बना दी, और इंद्रियाँ बनाने के बाद में अस्मिन महत्यर्णवे प्रापतन, वे इस बहुत बड़े सागर में, समुद्र में प्रापतन गिर गई। कौन से समुद्र में, कौन से सागर में? इसी <clears throat> हमारे आसपास जो प्रकृति पृथ्वी है उसमें सारी की सारी इंद्रियों को उतारा गया। उतारने के बाद में फिर अशनाया पिपासाभ्याम अन्वावर्जत, अशनाया और पिपासा यानी भूख और प्यास, इन दोनों को भी बनाया, इन दोनों को बनाया और इन्होंने कहा ता एनम अब्रुवन आयतनम न प्रजानी। अब हमारे लिए कोई आयतन भी तो बताइए, आयतन माने कोई रहने का स्थान भी तो बताइए, भाई कहाँ रहे हम? आपने मुझे बना दिया, मन को बना दिया, आपने हमारी इंद्रियाँ बना दी, प्राणपान बना दिए सारे, ये बताइए अब हम रहें कहाँ, रहने का कोई स्थान है? तो उन्होंने पूछा ता एनम अब्रुवन आयतनम न प्रजानी, हमें कोई आयतन, हमें कोई रहने का स्थान भी तो प्रजानी ही कोई बताइए, जनाइए, ऐसा उन्होंने अब्रुवन कहा। फिर यस्मिन प्रतिष्ठा अन्नम अदाम इति, अरे जहाँ पर रह करके, यस्मिन जहाँ पर प्रतिष्ठिता रह करके हम अन्नम, अन्न को खा सकें, मतलब जीवित रह सकें। क्यों ये कह रहे हैं? क्योंकि अभी जस्ट इससे पहले पंक्ति में भूख और प्यास दो और भी बना दिए, यानी इंद्रियाँ तो बनाई ही बनाई, परमेश्वर ने इंद्रियों के साथ साथ उनके भीतर भूख और प्यास नाम की एक आवश्यकता, एक जरूरत भी डाल दी। और जैसे ही वो आवश्यकता उनके पास आई तो उन्हें अब ये एक और नई आवश्यकता आन पड़ी कि अब कहीं रहें तो सही जहाँ बैठकर खा सकें। ये उन्होंने कहा कि हमें बनाया, भूख और प्यास साथ में आपने दे दी, तो हमें कुछ तो खाना पड़ेगा, उसके लिए हमें स्थान बताओ कि कहाँ बैठ करके हम कुछ खा सकें।
ताभ्यो गाम आनयत, उनके लिए एक गाय लाई गई, गाय का शरीर लाया गया और ला करके दिखाया गया। ता अब्रुवन न वै नो अयम अलमिति, गाय का शरीर लाया गया और कहा कि जाओ इसमें चले जाओ, इसमें बैठ करके खूब खाओ। इंद्रियों से कहा गया इसमें बैठो और बैठ करके पेट भरो अपना, जीवित रहो। तो न, उन्होंने क्या कहा, ता अब्रुवन, उन्होंने कहा ब्रह्म से, न न वै नो अयम अलम इति, न वै अरे बिल्कुल भी न, हमारे लिए, हमारे लिए ये अलम, अलम माने पर्याप्त नहीं है। न वै नो अयम अलम इति, अरे नो हमारे लिए ये बिल्कुल भी पर्याप्त नहीं है। गाय का जो शरीर है वो जितनी सारी इंद्रियाँ आपने बना दी ना उसमें एग्जैक्ट फिट बैठता ही नहीं है। मतलब यूँ समझ लीजिए कि सॉफ्टवेयर तो बहुत सारे हैं और बोले कौन से फोन में डालें, तो आपको दिखा दिया गया नोकिया सैमसंग का वो पुराना कीपैड वाला फोन कि जी इस कीपैड फोन में डाल दो आप। क्या क्या डालें साहब, बोले व्हाट्सएप फेसबुक भी चलना चाहिए, गूगल अच्छे से चलना चाहिए, सारे ब्राउजर चलने चाहिए, और जितने जूम पर मीटिंग लेनी है जी मुझे तो, मुझे तो रोज कक्षा लेनी है प्रतिदिन, और ये कक्षा भी चलनी चाहिए, जूम मीटिंग भी चलनी चाहिए, और हाँ साथ साथ आजकल एआई का फीचर भी है, वो भी इसमें काम करना चाहिए, क्योंकि इतने सारे सॉफ्टवेयर मेरे साथ हैं। तो सॉफ्टवेयर इंजीनियर क्या कहेगा आपको, ना, न नो वै अयम अलमिति, हमारे लिए ये पर्याप्त नहीं है, इतने भर से काम नहीं चलेगा। पर क्या ये फोन एग्जिस्ट नहीं करते हैं? इनका भी अस्तित्व है, लेकिन इनमें कितने सॉफ्टवेयर काम करते हैं? कॉल करना, कॉल रिसीव करना, कैलकुलेटर का काम करना, थोड़ा बहुत की म्यूजिक चला देना, बस अलार्म घड़ी लग जाना, ये केवल थोड़े बहुत फीचर्स, थोड़े बहुत सॉफ्टवेयर उसमें काम कर पाते हैं, बाकी सॉफ्टवेयर तो काम ही नहीं कर पाते। तो उन सॉफ्टवेयर के अगर मैं अनुसार कहूँ, अगर वो बोलते होते तो वो क्या कहते? वो यही कहते, न वही नो अयम अलमिति, अरे हमारे लिए ये पर्याप्त नहीं है, इतने सारे सॉफ्टवेयर इसमें काम नहीं करेंगे, कोई और दिखाओ फोन जिसमें ये सारे सॉफ्टवेयर डाले जा सके। ब्रह्म ने दूसरा दिखा दिया, दूसरा शरीर दिखाया। ताभ्यः, उसके बाद ही उन्होंने ताभ्यः पुरुष आनयत ताब्रुवन, आ, नहीं क्षमा कीजिए, ताभ्यः अश्वम आनयत, घोड़े को लाया गया और घोड़े को लाकर कहा गया चलो बच जाओ इंद्रियाँ तुम इसमें चले जाओ। इंद्रियाँ जो कि देवता कहलाती हैं उनसे कहा गया कि ठीक है इसके भीतर चले जाओ, यहाँ जाकर के कुछ खा पी लेना, अपने अपने काम कर लेना। तो जितनी सारी इंद्रियाँ थी उन्होंने फिर उत्तर दिया, ता अब्रुवन, उन्होंने एक स्वर में कहा, न वै नो अयम अलमिति, हमारे लिए ये भी सफिशियंट नहीं है, पर्याप्त नहीं है, काम नहीं चलने वाला इससे भी। इतनी सारी इंद्रियाँ काम ही नहीं करेंगी इसमें। मन आपने इतना शक्तिशाली बना दिया सोचने के लिए, समझने के लिए, इस घोड़े के शरीर में ये मन अच्छे से काम कर पाएगा क्या? आपने प्राण, अपान, व्यान, उदान, समान इतने सारे बना दिए, क्या ये एग्जैक्ट वही काम कर पाएँगे क्या? नहीं कर पाएँगे। आपने हाथ नाम की इंद्रियाँ भी तो बनाई है, अब बताओ वो हाथ नाम की इंद्रिय इस घोड़े में कैसे काम करेगी? इसके तो पैर ही चार हैं, तो पैर नाम की इंद्रिय तो काम कर लेगी, हाथ वाली को तो बेचारी को कोई आपने हार्डवेयर ही नहीं दिया, वो कैसे काम करेगी? इस तरह से इंद्रियों ने एक स्वर में कहा, न वै नो अयम अलमिति, हमारे लिए ये भी पर्याप्त नहीं है। गाय का शरीर दिखाया, ये भी पर्याप्त नहीं है। घोड़े का शरीर दिखाया, वो भी पर्याप्त नहीं है। ऐसे करके खूब सारे शरीर दिखा दिए, और जिस भी शरीर को इंद्रियाँ देखती बस एक ही उत्तर देती, न वै नो अयम अलमिति, हमारे लिए ये पूरा पूरा नहीं पड़ेगा, हमारा काम नहीं चलेगा इससे। काम बहुत बड़े बड़े हैं और आपने चीजें दे दी छोटी छोटी। यूँ समझिए कि जैसे किसी ने कोई मल्टीनेशनल कंपनी का डेटा रखने के लिए रजिस्टर पकड़ा दिया हो किसी को, लो भैया इसका हिसाब किताब लिखो, तो क्या कहेगा व्यक्ति? वो यही कहेगा, न वही नो आया मलामिति, अरे भाई इससे काम नहीं चलेगा, मैं कब तक हाथ से पेन से लिखता रहूँगा, कोई कंप्यूटर दो। और फिर आप आके एक दिन पूछोगे वो उस समय का उस दिन वाला ये वाला बिल और ये डेटा दिखाओ, मैं रजिस्टर पलटता रहूँगा कौन से पेज पर है। आप कहोगे नहीं जी चुटकियों में दिखाओ, तो भैया उसके लिए कंप्यूटर ला करके रखो सामने, हार्डवेयर भी तो दो जिससे काम कर सके। फिर जब ब्रह्म ने ये देखा कि इनको सारे शरीर दिखा दिए, ये कह रहे हैं ये भी अच्छा नहीं है, ये भी पर्याप्त नहीं है, इसमें हम काम नहीं कर पाएँगे, तब जाकर के ब्रह्म ने ताभ्य पुरुषम आनयत, उन्हें एक पुरुष अर्थात मनुष्य का शरीर दिखाया। मनुष्य का शरीर जब दिखा, मनुष्य का शरीर देखते ही उन इंद्रियों ने क्या कहा? कह रहे हैं पुरुषम आनयत ता अब्रुवन, उन सबने कहा, जैसे उस शरीर को देखा और अपने अपने अनुसार शरीर की जितनी भी इंद्रियाँ उन्होंने देखा, ये वाली मैं जो इंद्रियाँ हैं मैं भी शरीर में जा सकती हूँ, मेरे लायक भी कोई ना कोई अंग है ही, मेरे योग्य भी कोई अंग है। जब सारी इंद्रियों ने देख लिया तो उन सभी इंद्रियों ने अर्थात देवताओं ने एक साथ मिलकर के कहा, सुकृतम बतईति, ये बहुत अच्छा है, ये एकदम सही है, हम सब इसमें आसानी से काम कर पा रहे हैं, हम सब इसमें आसानी से अपने अपने उद्देश्य पूरा कर लेंगे, हमारे लिए ये बहुत सुंदर है, बहुत अनुकूल है, जो हमें चाहिए था सो मिल गया, सुकृतम बतईति।
पुरुष वाव सुकृतम, अरे पुरुष का शरीर कितना सुंदर है, कितना अच्छा है। अब मान लीजिए किसी का परिवार हो जिसमें दस लोग रहते हो, उसको टू बी एच के दिखाइएगा तो क्या कहेगा ना, नो वही अयम अलमिति, हमारे लिए ये पर्याप्त है ही नहीं भाई, ये कहाँ रहेंगे, ये कहाँ रहेंगे, ये कहाँ रहेंगे, पर्याप्त ही नहीं है। लेकिन जब आप उसको जिसमें आठ दस लोग रहते हैं उसको पाँच कमरों का दिखाएँगे तो माता पिता एक कक्ष में, दादा दादी एक कक्ष में, चाचा चाची एक कक्ष में, तीन लोग तो यहीं चले गए, बाकी बचे दो तीन लोग वो अपने एक एक कक्ष में चले गए, बस हो गया पूरा। तो तब हम कहते ना, हाँ सुकृतम बताई, ये बिल्कुल सही है। और हाँ एक कमरा और होता तो और अच्छा होता, बोले है ना गेस्ट रूम अलग से है, अतिथि आएँगे तो वहाँ रुक जाएँगे। तब व्यक्ति कहता है सुकृतम बताई, ये बिल्कुल सही है। ऐसे ही हमारी इंद्रियों ने, देवताओं ने कहा कि हमारा शरीर, ये मनुष्य का शरीर बहुत सुंदर है, ये एकदम सुकृतम, पुरुषो वाव सुकृतम। ता अब्रवीत यथायतनम प्रविश इति, कि ठीक है अगर तुम्हें पसंद आ गया तो यथायतनम प्रविशत इति, जैसा जैसा तुम्हारा, तुम इंद्रियाँ हो, तुम इंद्रियों के अनुकूल जो जो इस शरीर में तुम्हारे अंग मिल जाए तुम्हें, उस उस अंग में यथायतनम, जैसा तुम्हारा आयतन है, जैसी तुम इंद्रियाँ हो, उसी प्रकार के किसी आयतन में, किसी अंग में अपना अपना स्थान ले लो। यानी जो मन है वो इस हृदय प्रदेश में, मतलब कोई निश्चित स्थान नहीं है उसका, वो हृदय प्रदेश में चला गया। अपान हमारे आंतों से नीचे वाले भाग में चली गई। इसी प्रकार से हमारी वाक इंद्रिय हमारे मुख में आ गई। हर इंद्रिय, हमारी घ्राण इंद्रिय नासिका में आ गई, हमारी चक्षु देखने की जो इंद्रिय है वो आँखों में आ गई, सुनने के लिए कर्णेंद्रिय कानों में आ गई। हर इंद्रिय ने अपना अपना कार्यालय संभाल लिया, अपनी अपनी कुर्सी पर आकर बैठ गई। हाँ ये टेबल मेरे लिए अच्छी है। यथायतनम प्रविशत, जैसा जैसा तुम्हारा स्वरूप है वैसे वैसे किसी अंग में जाकर के अपना अपना स्थान ले लो, खाओ पियो। फिर उसके बाद में तम अशनाया पिपासे अब्रवूत अब्रूताम। अब भूख और प्यास भी तो थी ना उनमें। वे जो इंद्रियाँ, वे जो देवता बनाए गए थे, बाद में उनके साथ भूख और प्यास जोड़ दी गई थी, इसीलिए उनको ये कहना पड़ा कि हमारे लिए कोई स्थान बताओ जहाँ रह करके कुछ खा पी सकें, क्योंकि अब भूख प्यास भी साथ में जोड़ दी तो खाना पीना तो चाहिए ना। तो अब वे जो अशनाया पिपासे, भूख और प्यास थे, उन दोनों ने भी अपनी मांग रखी। कहा उन्होंने कि आवाभ्याम प्रजानी ही थी, हमारे लिए भी कुछ बताओ। आवाभ्याम यह प्रजानी थी, हमारे लिए भी तो कुछ रहने के लिए बताओ, हम हम कहाँ से खाएँ पिए।
हम मतलब हम किसके सहारे जिएँगे? आवाभ्याम अभिप्रजानी ही, हमें भी बताओ हम किसके सामने जाकर के हाथ फैलाएँ कि जी हमें रोटी दे दो। आपने ये तो बता दिया कि खाएँगे पिएँगे, और कहाँ से ले हम? हमारा भाग, हमारा हिस्सा कितना रहेगा? क्या हम जितना भी खाए पिएँगे इन इंद्रियों को दे देंगे क्या? नहीं, हमारा अपना हिस्सा भी तो होना चाहिए। तो ये बताओ कि इंद्रियाँ तो जो खाएँगी वो खाएँगी, उनको तो हम ही देंगे, हम खाएँगे और खा करके उनको दे देंगे, हमारा हिस्सा कितना होगा? तो ते अब्रवीत एतासु एव वाम देवतासु अभजामी एतासु भागिन्यो करोमि इति। इन्हीं देवताओं में तुम्हारा अपना भी हिस्सा रहेगा। एतासु एव देवतासु अभजामी, मैं इन दोनों में ही, मतलब इन इन सारी इंद्रियों में ही तुम दोनों का हिस्सा भी दे देता हूँ। यानी तुम जो कुछ खाओगे, मतलब इन इंद्रियों तक जो कुछ पहुंचेगा वो तुम्हारे माध्यम से ही पहुंचेगा, और उसमें तुम्हारा अपना हिस्सा भी होगा। यानी तुम्हें अलग से कुछ खाने की आवश्यकता नहीं है, तुम्हें अलग से कुछ करने की आवश्यकता नहीं है, तुम्हें इसके लिए मैंने छूट दे दी। चलो, तुम्हें अपना कोई काम नहीं है, तुम खाली बैठे हो कि तुम्हें इनका भी काम करना, इन तक भोजन पहुंचाना और फिर अपने लिए भी भोजन की व्यवस्था करना, चलो इससे तुम्हें छुट्टी दे देते हैं। एतासु एव देवतासु, इन्हीं देवताओं में तुम्हारा भी आभजामी, मैं भाग देता हूँ, तुम्हारा भी हिस्सा देता हूँ, कंट्रीब्यूशन जो रहेगा वो तुम्हारे लिए भी इसी में से रहेगा। फिर कहा एतासु एव भागिन्यौ करोमि। भागिन्यौ कहते हैं भागी, भागी मतलब हिस्सेदार। मैं इन्हीं इंद्रियों के भोजन में तुम्हें भी हिस्सेदार बनाता हूँ। तो भूख प्यास को भी इन्हीं में हिस्सेदार बना दिया गया। कहानी है समझाने के लिए, सिद्धांत बताने के लिए, रोचकता रखने के लिए। तस्माद यस्यै कस्यै च देवतायै हविर्गृह्यते भागिन्यो एव अस्याम अशनाया पिपासे भवत। कि उसके बाद अब जिस किसी भी देवता को, यानी हमारे शरीर की इंद्रिय को भोजन की आवश्यकता पड़ती और वो भोजन के लिए कहते भूख और प्यास से कि भाई हमें चाहिए, यस्य कस्यै च देवता यही, जिस किस देवता के लिए कभी भी कोई हवि अर्थात भोजन गृह्यते लिया जाता था, तो वो भोजन में भागिन्यों एव अस्याम अशनाया पिपासे भवत, ये भूख और प्यास दोनों उसमें हिस्सेदार बन जाती थी। यानी आगे तब जाएगा भोजन, पहले हमारा टैक्स कटेगा, पहले हमारा टैक्स तो फिर आगे ले जाएँगे, क्योंकि ये व्यवस्था परमेश्वर ने की। अब इसके बाद में क्या हुआ? इसके बाद एक और प्रकरण आगे प्रारंभ होता है तृतीय खंड का, जिसमें परमेश्वर ने इस पूरे संसार को बना करके कुछ सोचा। क्या सोचा? स ईक्षत, उसने देखा, उसने विचारा, इमे नु लोकाश्च लोकपालाश्च अन्नम मेभ्य सृजायति।
कि मैंने इस लोक के लिए मतलब संसार बना दिया, लोकपाल बना दिए, लोकपाल माने कि इंद्रियाँ बना दी, यानी यूँ समझिए कि शरीर में शरीर हमारा लोक है और इंद्रियाँ उसकी लोकपाल हैं, और ब्रह्मांड में पूरा संसार लोक है और पंच महाभूत उसके लोकपाल हैं, बना दिए मैंने। और अन्नम एभ्य सृजा इति, मैंने इनके लिए अन्न भी बना दिया। तो शरीर में खाने योग्य अन्न की जो व्यवस्था है वो भूख प्यास से है, और ब्रह्मांड में जो खाने की व्यवस्था है वो अग्नि के माध्यम से, यज्ञ आदि के माध्यम से है। यदि यज्ञ आदि स्वयं भी ना हो तो अंतरिक्ष अपने आप अपने पंच महाभूतों के लिए सारे के सारे अन्न को तैयार कर लेता है। प्रकृति अपने आप अपना अन्न ले लेती है, अंतरिक्ष में चलता है। तो बोले ये सब तो मैंने बना दिया, लेकिन केवल इतने से बात नहीं बनेगी ना। सो अपो अभ्यतपत, उसने जलों को तपाया, उसने जल को खूब तपाया। तपाने के बाद में तेभ्यो ताभ्य अभितप्ताभ्य मूर्ति रजायत, उनको बहुत तपाया तो उस तप करके एक मूर्ति बनी। मूर्ति मतलब ऐसी मूर्ति नहीं जैसी हम आज बनाते हैं, मतलब कोई आयतन बना। आयतन माने कोई आ, कोई शरीर बना, कोई आकृति बनी। और आकृति बनने के बाद में या वै सा मूर्ति अजायत अन्नम वै तत्, वो जो मूर्ति बनी बस उसी को अन्न कहा जाता है। क्योंकि अभी तक के इस प्रोसेस में शरीर बन गया यानी ब्रह्मांड बन गया, देवता बन गए यानी पंचमहाभूत और इंद्रियाँ बन गई। मैं संसार और शरीर दोनों को लेकर के चलूं तो संसार बना, लोकपाल अर्थात पंच महाभूत बने, उसी उसी तरह से शरीर बना और लोकपाल अर्थात इंद्रियाँ बनी, और इन दोनों के लिए भूख और प्यास बन गई, ताकि इन देवताओं को लंबे समय तक चलने के लिए इनका भोजन मिलता रहे, ताकि प्रकृति के पंच महाभूतों को भी लगातार नई नई सृष्टि बनाने के लिए, नए पेड़ पौधे उगाने के लिए, नए शरीर बनाने के लिए लगातार रॉ मटेरियल मिलता रहे, सामग्री मिलती रहे। अब इसके बाद लेकिन वो सामग्री मिलेगी तो वो खाया क्या जाएगा, तब तो सामग्री मिलेगी ना। उसके लिए फिर जलों को तपाया गया और जलों को तपा करके जो मूर्ति बनी उसे अन्न कहा गया। वो अन्न हमारे शरीर में, हमारी इंद्रियों के लिए और इस पूरे संसार में पंचमहाभूतों के लिए, दोनों के लिए बनाया गया। तद एतत् सृष्टम, जब ये बना दिया गया तो परांग अत्यजिघांसत, इस सब को बनाने के बाद में परांग अर्थात बाहर की ओर सबके सब ये भागने की इच्छा करने लगे। कौन?
सारे के सारे जितने देवता हैं वो अन्न को पकड़ने की इच्छा करने लगे। ये जो अन्न है, ये अन्न कोई शरीर का हिस्सा तो है नहीं। जैसे इंद्रियाँ हमारी शरीर में लगी हुई हैं, तो अन्न उस तरह से शरीर का भाग नहीं है। भूख और प्यास हमारे शरीर के भीतर की एक अनुभूति है, इच्छा है, वो शरीर के बाहर तो है नहीं। सवाल यह है कि अन्न बाहर की चीज है, अगर वो शरीर में आएगा तो उसे पकड़ेगा कौन, संभालेगा कौन? तो इसी को लेकर के कह रहे हैं तदेतत् सृष्टम, जब इस अन्न को बना दिया गया, अन्न बनाया किसके लिए? भूख और प्यास के लिए। क्यों? ताकि भूख और प्यास उस अन्न को पहुँचा सके देवताओं अर्थात इंद्रियों तक जीवित रहने के लिए। पर समस्या ये हुई कि परांग अत्य जिघांसत, वह अन्न बाहर की ओर था और वो बाहर ही निकल जाने को तैयार था। कैसे? यूँ समझिए कि हमने मुख में डाला और निगल लिया, निगलने के बाद में अब वो बाहर की ओर गति करता है, यानी हमारे जो है पायु और उपस्थ इंद्रिय के माध्यम से वो बाहर निकल जाता है। अन्न शरीर में ठहरता थोड़ा ही है, उसका तो काम है, वो तो आपने भले ही पेट में डाला वो बाहर निकलेगा तुरंत। तो कहने कि उसे पकड़े तो पकड़े कौन? तद्वाचा अजिघ्रश अजिघृक्षत, लेकिन तन्न अशक्नोत, उसे वाणी ने पकड़ने का प्रयास किया। इतने सारे देवता हैं, इतनी सारी इंद्रियाँ हैं, कौन पकड़े उसे? तो बोले वाचा अजिघृक्षत, उसे पकड़ने के लिए वाणी दौड़ी, दौड़ करके सोचा कि चलो मैं पकड़ लूँगी, लेकिन न अशक्नोत, पकड़ नहीं पाई, संभव नहीं हो पाया। उसने अन्न को पकड़ने में सफलता हासिल नहीं की, सफलता मिली ही नहीं उसे। क्यों? कह रहे हैं कि वाचा गृहीतुम, वाणी पकड़ने में क्यों सफल नहीं हुई? न यद्वै ह एनम वाचा अग्रहिष्यत, अगर वाणी इसको पकड़ ले, मान लो, कल्पना कीजिए, स यथ एनम वाचा अग्रहिष्यत अभिव्याहृत्य ह एव अन्नम अत्रप्स्यत। अगर हम ये मान लें कि वाणी इसको पकड़ लेती तो फिर समस्या क्या आती कि वाणी केवल कहने मात्र से अपनी भूख प्यास मिटा लेती, क्योंकि वाणी कैसे पकड़ती है, मतलब वाणी का तरीका क्या है किसी भी चीज को पकड़ने का, किसी से काम लेने का। हमारी वाणी का एक ही तरीका है, उसका काम है कहना, बोलना। <laughs> जैसे उदाहरण के रूप में माइक है, उसका काम है आवाज पकड़ना, केवल आवाज पकड़ना, उसका काम चित्र और वीडियो पकड़ना नहीं है। तो मान लीजिए अगर मैं ये मान लूँ कि इस माइक ने मेरा रूप पकड़ा, तो क्या मेरी ध्वनि, मेरा जो साउंड है वही मेरा रूप है? इसका मतलब फिर तो नहीं, ये रूप को पकड़ ही नहीं सकता। ऐसे ही जो लाइट है, प्रकाश है, अब मान लीजिए लाइट है मेरे पास, ये लाइट क्या करती है? ये लाइट पकड़ती है रूप को। तो क्या ये लाइट केवल ये, अगर ये रूप को पकड़ती है तो क्या ये ध्वनि भी पकड़ पाएगी? नहीं पकड़ पाएगी। और अगर पकड़ पाती तो केवल इसको केवल ऐसे ऑन मात्र करना था और ये सारी की सारी ध्वनि पकड़ लेती, पर ऐसा नहीं हुआ, होगा भी नहीं। इसीलिए कह रहे हैं अगर वाणी पकड़ लेती अन्न को तो वो कहने मात्र से पकड़ लेती, उसे केवल कहना पड़ता और भूख प्यास शांत हो जाती। लेकिन समस्या पता क्या आती, अगर वो ऐसा कर लेती तो वो केवल बोलती, भूख मिट जाए और भूख मिट जाती, क्योंकि अन्न को वाणी अगर पकड़ेगी तो इसी तरह से पकड़ेगी। पर इसलिए वो सफल ही नहीं हो पाई, क्योंकि बाकी की बाकी इंद्रियाँ तो भूखी रह जाती ना, इसलिए अन्न को पकड़ने में वो सक्षम नहीं हुई। उसके बाद में और प्रयास हुआ, तत्प्राणेन अजिघृक्षत, प्राण ने उसको पकड़ने का प्रयास किया, तन्न अशक्नोत, वो भी सफल नहीं हुआ। तन्न अशक्नोत प्राणेन गृहीतुम, प्राण उसे ग्रहण करने में सफल नहीं हो पाया। और अगर हो जाता, यथ एनम प्राणेन अग्रहिष्यत, अगर ये प्राण से पकड़ लिया जाता, क्या अन्न, अन्न अगर प्राण से पकड़ लिया जाता तो अभिप्राण्य एव अन्नम अत्रप्स्यत, केवल श्वास लेकर ही अन्न इसे तृप्त कर देता, कुछ करने की आवश्यकता नहीं थी, बस हम श्वास लेते और हम तृप्त हो जाते, क्योंकि प्राण पकड़ रहा है ना अन्न को, तो प्राण का तो पकड़ने का यही तरीका है। जैसे हमारे वाणी का पकड़ने का तरीका है कि वाणी केवल बोल पाती है, ऐसे ही प्राण श्वास ले पाता है तो वो श्वास लेता और उसकी भूख प्यास समाप्त हो जाती, पर ऐसा संभव नहीं हुआ। तो फिर दूसरी इंद्रियों ने ट्राई किया कि चलो भाई हम पकड़ लेते हैं, चलो तुमसे नहीं पकड़ी जा रही तो तच्चक्षुषा अजिघ्रक्षत, अब चक्षु चक्षुषा अजिघ्रक्षत, हमारी आँखों ने पकड़ने का थोड़ा सा प्रयास किया कि चलो भाई आपसे नहीं हो पा रहा है तो हम करके देख लेते हैं, और जैसे ही उसने ये प्रयास किया तन्न अशक्नोत चक्षुषा गृहीतुम, वह प्राण आँख के द्वारा भी पकड़ में नहीं आया, संभव नहीं हुआ, न अशक्नोत, हार मान गई आँख। और अगर मान लीजिए कि आँख अन्न को संभाल पाती, पकड़ पाती, काम में ले पाती, तो स यद ह एनम चक्षुषा अग्रहिष्यत, अगर आँख से अन्न पकड़ में आ जाता तो एतद दृष्ट्वा ह एव अन्नम अतृप्स्यत, केवल अन्न को देखने मात्र से भूख मिट जाती, केवल देखने मात्र से, क्योंकि आँख का काम क्या है, देखना। वो देख करके थाली सामने रखी होती, एक बार भोजन को देखते तृप्त हो गए। अच्छा तो बाकी का क्या होगा, कान बेचारा क्या करेगा, प्राण बेचारा क्या करेगा, बाकी हमारी इंद्रियाँ क्या करेंगी, वो तो भूख ही रह जाएँगी, इसलिए वो भी संभव नहीं हुआ। फिर उसके बाद तत्श्रोत्रेण अजिघ्रक्षत, फिर कान ने प्रयास किया भाई मैं अन्न को संभालूं, थोड़ा इसको पकड़ूं, तो न अशक्नोत श्रोत्रेण गृहीतुम, कान के द्वारा भी अन्न को पकड़ना संभव नहीं हुआ। स यथ एनम श्रोत्रेण अग्रहिष्यत, अगर कान के द्वारा अन्न पकड़ लिया जाता मान लो, तो तत् श्रुत्वा एव अन्नम अतृप्स्यत, वो केवल अन्न ऐसा शब्द सुनने मात्र से तृप्त हो जाता है। केवल अन्न ये सुनने मात्र से भूख प्यास मिट जाती, नहीं मिटी। और अगर मिट जाती तो समस्या ये होती कि हमारी आंख, नाक, कान, प्राण, बाकी इंद्रिय ये क्या करते बेचारे, वाणी क्या करती, इनकी तो भूख शांति नहीं होती। मतलब एक प्रोसेस बता रहे हैं कि देखो परमेश्वर ने कितनी बुद्धिमत्ता से शरीर बनाया। ऐसा नहीं है कि ये बातचीत सच में चल रही है, ये जो प्रतिस्पर्धा चल रही है कौन अन्न को पकड़ेगा, प्रतिस्पर्धा नहीं चल रही है। ये परमेश्वर की व्यवस्था को बताने का एक तरीका है कि अगर परमेश्वर ऐसा कर देता तो क्या होता, अगर परमेश्वर ऐसा कर देता तो क्या होता। परमेश्वर की बनाई सृष्टि में जरा सी चूक पूरी तंत्र को बिगाड़ सकती थी और हमारे उद्देश्यों को पूरा करने में ये शरीर सक्षम नहीं होता। आगे चलते हैं, बोले तत् त्वचा अजिघ्र अजिघृक्षत, उसे त्वचा ने पकड़ने का प्रयास किया, तन्न अक्ष अशक्नो त्वचा ग्रहीतुम, त्वचा के द्वारा भी वो पकड़ने में संभव नहीं हुए। स यद एनम त्वचा अग्रहेष्यत, अगर त्वचा इसको पकड़ लेती तो तत्स्पृष्ट्वा एव अन्नम अतृप्स्यत, वो केवल छू करके ही तृप्त हो जाती। हाथ में रोटियां रखते, भूख मिट गई, कुछ करने की आवश्यकता नहीं है। ऐसे ही आ, सब्जी थोड़ी सी छू ली, तृप्त हो गए। पानी को हाथ लगाया, प्यास मिट गई। पर ऐसा तो नहीं होता। फिर आगे कह रहे हैं तत् मनसा अजिघृक्षत, फिर मन ने पकड़ने का प्रयास किया, तन्न अशक्नोत मनसा गृहीतुम, मन से भी पकड़ने में सक्षम नहीं हुए, सफल नहीं हुए। स समस्या वही है, स यथ एनम मनसा अग्रहिष्यत, अगर इसको मन से पकड़ लिया जाता तो केवल ध्यात्वा एव अन्नम अतृप्स्यत, केवल मन से अन्न का ध्यान मात्र करने से, आंख बंद करते और मन में सोचते अन्न के बारे में, भूख मिट जाती। तो बाकी इंद्रियों का क्या होता, उनको भोजन कैसे मिलता। फिर बहुत सारे तत्शिष्णेन अजिघृक्षत, फिर शिश्न से पकड़ने का, यानी कि हमारी जननेंद्रिय से अन्न को पकड़ने का प्रयास हुआ, तो न अशक्नोत शिश्नेन गृहीतुम, वो उससे भी नहीं पकड़ पाए। स यद एनम अश शिश्नेन अग्रहेष्यत, अगर उस जननेंद्रिय से पकड़ लेते तो क्या होता, तो विसृज्य एव अन्नम अतृप्स्यत, केवल विसर्जन मात्र से, क्योंकि हमारे जननेंद्रिय का काम क्या है, विसर्जन करना, छोड़ना, जो हमारे शरीर की धातु है उसे बाहर छोड़ना, तो केवल इतने मात्र से तृप्त हो जाते, नहीं हुए। फिर उसके बाद में ये काम दिया गया अपान प्राण को, तद अपानेन अजिघृक्षत, फिर अपान प्राण ने अन्न को पकड़ने का प्रयास किया और परिणाम क्या निकला, तद आवयत, तत् आवयत, उसने पकड़ लिया, अपान प्राण ने उसे पकड़ लिया। यानी जो अन्न हम अपने पेट में डालते हैं वो हमारे पेट में जाकर के समान प्राण के द्वारा पचता है, लेकिन शरीर का भाग कैसे बनता है? ठीक है, मतलब पच गया का मतलब केवल उसमें एंजाइम्स मिल गए। समान प्राण क्या करता है कि पेट में जैसे ही कोई भोजन आता है तो आ, समान प्राण उसे पकाता है, उसे गर्मी देता है, और वो हमारे आमाशय में पड़ा हुआ खूब घुलता है, खूब उसमें एंजाइम्स मिलते हैं, लेकिन अभी भी वो शरीर का भाग नहीं बना। हम उसे नहीं कह सकते कि शरीर ने उसे पकड़ लिया। शरीर कैसे पकड़े, किस इंद्रिय को नियुक्त करे, तो बोले सबको नियुक्त करके देख लिया, आँख, नाक, कान, त्वचा, जिह्वा, मुख, सबको पक, काम में लगाकर देख लिया, कोई काम नहीं आया। उसके बाद में उसने कहा अपान प्राण से भाई तुम पकड़ो अन्न को, शायद तुम्हारी पकड़ में आ जाए। जब अपान प्राण ने देखा कि भाई मेरी जिम्मेदारी है पकड़ना, तो जैसे ही अन्न पेट में आया उसमें अलग अलग तरह के स्राव मिले, अलग अलग तरह के जिसको हम एसिड कहते हैं भोजन को पचाने के लिए, वो सब मिल करके जैसे ही वो आंतों में गया तो आंतों में अपान प्राण काम करता है। हर प्राण का अपना एक स्थान है। आंतों में अपान प्राण का कार्य है, और वो अपान प्राण का काम क्या है कि जो कुछ उसे मिलता है आमाशय से और पेट से, जैसे ही वो आंतों में आता है तो अपान प्राण का काम होता है कि वो जो भी उसके भीतर रस है वो आंतों से खींच लिया जाता है। आंतें जो चल रही है ना वो लगातार रस को खींच रही हैं, वो अपान प्राण के कारण खींच रही हैं। तो अपान प्राण ने देखा कि भाई मेरा काम है रस को खींचना, उसने पूरे रस को खींच लिया और जो वेस्ट बचा वो आगे जाकर के मलेंद्रिय के माध्यम से बाहर निकल गया। तो जब अपान प्राण को इस काम पर लगाया गया तो परिणाम ये निकला कि तत् आवयत, उसने पकड़ लिया, उसने इस अन्न को पकड़ के शरीर में रोक लिया, बाकी को रोक ही नहीं पाया। सोचिए कि हमारे बाकी प्राण तक नहीं रोक पाए, मुख्य प्राण और प्राण के साथ समान समान जिसका काम है पेट में आए भोजन को पकाना, लेकिन वो भी भोजन को पकड़ नहीं पाया, उसने भी आगे भेज दिया कि भैया मेरा काम था केवल इसे गर्मी देना और इसमें कुछ पाचक रस डाल देना, मेरा और कोई काम नहीं। अपान प्राण ने क्या किया, रस को अलग किया और आंतों के माध्यम से शरीर में भेजा, वेस्ट को बाहर निकाल दिया। फिर क्या कहा, स एषो अन्नस्य ग्रहो यद वायु अन्न आयु वा एष यद वा आयु यद वायु। और जब उसने पकड़ा तो वही उस अन्न को पकड़ने वाला यानी कि ग्रह कहा गया। स एष अन्नस्य ग्रहो, यही अन्न का ग्रह है, यही अन्न को पकड़ने वाला है, इसी का दायित्व है अन्न को पकड़ना। और यद वायु, जो ये वायु है, ये अन्नायु, अन्नायु मतलब अन्न की आयु यानी कि अन्न को लाने ले जाने वाला।
ये जो वायु है, जो वायु मतलब हमारे जो प्राण वायु है उसके पाँच भाग हम कर देते हैं, प्राण, अपान, व्यान, उदान, समान। तो अपान प्राण भी है तो एक वायु ही शरीर की। ये अलग बात है कि वो वायु पाँच अलग अलग भागों में बटी हुई है, पर उन पाँचों में एक अपान प्राण भी है, वायु ही है, कुछ और नहीं है। हम सोचे कि कुछ और है, प्राण शायद कोई शक्ति है, कोई और तत्व है, न, कुछ भी नहीं है। कोई और इंद्रिय है, नहीं है। वो वायु का ही एक रूप है जो हमारे शरीर में काम करता है। तो कहा यद वायु, जो ये अपान प्राण की वायु है, ये अन्नायु हुई। अन्नायु मतलब अन्न को लाने ले जाने वाली। समान प्राण के पास में जो अन्न इस समय है पेट में, उसे ले लेती है और फिर वेस्ट को बाहर निकाल देती है। ये काम है इस अपान वायु का, इसीलिए अन्नायु कही गई। और हमारी आयु इसी अन्न पर आश्रित है, इसीलिए इसका नाम अन्नायु भी पड़ा, क्योंकि इसी अन्न पर हमारी आयु निश्चित करती है। हमारा शरीर कितने लंबे समय तक चलेगा वो इस अन्न पर निर्भर है। तो हम क्या खाएँ क्या ना खाएँ, ये बहुत बहुत सोच समझ करके धैर्य के साथ चुनाव करें। किसी की देखा देखी, किसी के कहने मात्र से, किसी विज्ञापन में आकर के, या फिर दुनिया कर रही है इसलिए हम कर लें, ना। हमारे शरीर में कौन सा अन्न जाएगा ये हमारी इंद्रियों के अनुसार हम सोच समझ करके तय करें, क्योंकि ये अन्न केवल अन्न नहीं है बल्कि अन्नायु है, आयु देने वाला है। और जो जो वायु है उस वायु का नाम भी अन्नायु है, क्योंकि वो अन्न को लाने ले जाने का काम करता है। फिर आगे कहा कि एष यद वायु हो, यह जो वायु है, यह वायु हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण है। निश्चय से यही वायु अन्न को पकड़ने वाली है, अन्न को समझने वाली है, अन्न को पूरे शरीर तक भेजने वाली है। अब अब एक और प्रश्न उठता है। अब शरीर में जो आत्मा बैठी है ना, तो उसके बारे में कहा गया कि ब्रह्म ने फिर सोचा, क्या सोचा उसे हम कल की चर्चा में देखेंगे। सईक्षत कथम नु इदम मद्रिते स्यात् इति, कि ये सब मेरे लिए कैसे है, मेरे लिए कैसे रह सकता है। जब ये विचार किया तो यहाँ जो आत्मा एक शब्द है वो आत्मा, जीवात्मा और परमात्मा दोनों के लिए है। तो ये कैसे आगे कथा बढ़ती है इसे हम आने वाली कक्षा में कल देखेंगे। अभी के लिए इतना ही, क्योंकि समय हमारा हो।